हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Smart Tech Platform. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग pm kisan samman nidhi yojana को लेकर बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, pm kisan samman nidhi yojana को लेकर मोदी सरकार का बड़ा ऐलान, दो करोड़ अड़तीस लाख किसानों को नहीं मिलेगा सातवीं किस्त का पैसा। तो दो करोड़ अड़तीस लाख किसानों को जो है सातवीं किस्त का पैसा नहीं मिलने वाला है। मोदी सरकार ने ये बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है। तो दो करोड़ अड़तीस लाख किसानों को जो है बेनिफिशरी लिस्ट से हटाया गया है और उनको नहीं मिलने वाला है। आखिर क्यों नहीं मिलेगा दो, दो करोड़ अड़तीस लाख किसानों को पैसा, आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे। किस गलती के कारण किसानों को नहीं मिलेगा पैसा, कहीं इस लिस्ट में आपका भी तो नाम नहीं है, आप किस प्रकार जान पाइएगा ये भी आपको बताएंगे। तो पूरी डिटेल में आपको पूरी डिटेल में आपको बताएंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए। और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। और अगर आपको pm kisan रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, हम उसका जवाब आपको जरूर देंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। पर आप देख सकते हैं पी-, pm kisan दो करोड़ अड़तीस लाख लोगों के खाते में नहीं आएगी किस्त, जाने क्यों। तो pm kisan samman nidhi yojana का दो करोड़ अड़तीस लाख का, किसानों के खाते में नहीं आएगी पैसा, आखिर क्यों नहीं आएगी आगे आपको बताते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे फिर दिया हुआ है pm kisan samman nidhi की सातवीं किस्त का इंतजार कर रहे हैं कर रहे हैं दो करोड़ से अधिक किसानों को झटका लग सकता है। तो pm kisan samman nidhi yojana का सातवीं किस्त का इंतजार कर रहे हैं दो करोड़ से अधिक किसानों को लग सकता है झटका, क्योंकि pm kisan portal पर दो करोड़ से अधिक किसानों को लाभार्थी की सूची से बाहर कर दिया गया। बता दें सातवीं किस्त का दो हज़ार रुपया पंद्रह दिसंबर से किसानों के खाते में आनी जो है शुरू हो जाएगा। हो सकता है सरकार फर्जी किसानों जो है उन पर अपनी नकेल कस रही है, इस वजह से लिस्ट में ऐसे किसानों को हटाया गया है। इस समय pm kisan portal में योजना का लाभ लेने वाले किसानों की संख्या नौ करोड़ संतानवे लाख से जो है आसपास रह गई। अभी जो है pm kisan samman nidhi yojana में लगभग नौ करोड़ संतानवे लाख के आसपास किसानों की संख्या है, जबकि कुछ दिन पहले ही पहले तक यह संख्या ग्यारह करोड़ सैंतीस लाख थी। हालांकि आज पोर्टल से ये गलती सुधार ली और अब जो है लाभार्थी की संख्या ग्यारह पॉइंट उनचालीस करोड़ दिख रहा है। तो pm kisan samman nidhi yojana में बहुत सारे किसानों को जो है सातवीं किस्त का पैसा नहीं मिलेगा, क्योंकि अब जो है फर्जी किसान किसानों के ऊपर जो है नकेल कसा जा रहा है। बता दें कई राज्य में फर्जी किसान भी इस योजना का लाभ ले रहे थे, जिसके बाद सरकार ने ऐसे किसानों को रिकवरी करना शुरू कर दिया। अब तक सबसे ज़्यादा केस तमिलनाडु, महाराष्ट्र, एमपी से सामने आए हैं। महाराष्ट्र में ऐसे दो पॉइंट तीन तीस टू पॉइंट थ्री जीरो लाख किसानों को सम्मान निधि का भुगतान कर दिया गया था जो टैक्स भरते थे। वहीं तमिलनाडु में पाँच पॉइंट नौ पाँच लाख किसानों को जो है खाते की जांच की गई, जिसमें पाँच पॉइंट तीन आठ लाख लाख की फर्जी निकले। माना जा रहा है कि रिकवरी के डर से कई किसान में फर्जी एंट्री करने वाले किसानों ने अपना नाम हटा लिया, जबकि लाखों किसान को उनके गलत डाटा के कारण पोर्टल से हटा दिया गया है। तो इस कारण से जो है किसानों को पैसा नहीं मिलने वाला। योजना का लाभ लेने वाले किसानों की लिस्ट संख्या किस्त दर किस्त घटती जा रही है। pm kisan portal के मुताबिक पहली किस्त दस पॉइंट पाँच दो करोड़ किसानों को मिली थी, दूसरी किस्त नौ पॉइंट नौ सात करोड़, तीसरी किस्त नौ पॉइंट जीरो पाँच करोड़, चौथी किस्त जो है वह सात पॉइंट आठ तीन करोड़ और पांचवी किस्त जो है छः पॉइंट पाँच आठ करोड़ किसानों तक पहुंची, जबकि छठी किस्त पाने वाले किसानों की संख्या केवल जो है तीन पॉइंट आठ चार करोड़ रह गई। ऐसे में सातवीं किस्त पाने वाले किसानों की संख्या इससे कम रह सकती है। तो pm kisan का लाभ लेने वाले किसानों की संख्या जो है दिन ब दिन घटती जा रही है। इस तरह से जो है pm kisan samman nidhi yojana का जो किसान भाई गलत तरीके से लाभ रहे, ले रहे थे, उनका जो है नाम pm kisan samman nidhi yojana की लिस्ट से हटाया गया है। उनको सातवीं किस्त का पैसा नहीं मिलेगा। अगर आप भी गलत तरीके से ले रहे थे तो आपका भी नाम pm kisan samman nidhi yojana के बेनिफिशरी लिस्ट से हटा दिया गया होगा। तो आप एक बार अपना बेनिफिशरी स्टेटस चेक कर लीजिए। आपको बेनिफिशरी स्टेटस चेक करने के लिए आपको जो है pm kisan के ऑफिशियल वेबसाइट, किसान की ये official website P M Kisan dot G O V dot in पर आना होगा। इसमें आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा बेनिफिशरी लिस्ट या लाभार्थी सूची, इसमें आपको क्लिक करना होगा। इसमें जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको state सिलेक्ट करना है, district, sub district, block, village, सब कुछ सिलेक्ट करने के बाद गेट डाटा पर क्लिक करना है। तो चलिए क्लिक करके सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद आपको जो है सब डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है, फिर ब्लॉक सिलेक्ट करना है, फिर अपना विलेज सिलेक्ट कर लीजिएगा। फिर गेट रिपोर्ट पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपका जो है बेनिफिशरी लिस्ट इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका नाम है कि नहीं। अगर सेकंड फर्स्ट लिस्ट में नहीं है तो सेकंड लिस्ट भी देख सकते हैं। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। आप चेक करके देख लीजिए कि आपका लिस्ट में नाम है नहीं। अगर है तो आपको पैसा मिलेगा, अगर नहीं है तो आपका नाम लिस्ट से हटाया गया है। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक्स।